आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों कैसे हैं। आप सभी उम्मीद करते हैं कि माता रानी के आशीरवाद से आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब वक्त आ गया है भगवान, आपके लिए जिसे जन्म जन्म के लिए बनाएं हैं, वह मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अब सभी का बांध तूटने वाला है। आपके मन की इच्छा पूरी होने वाली जैसा आप चाहते वैसा ही। जीवन साथी, अगले 48 घंटे में आप सभी को मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी की जानकारी के लिए बता दें, कि आप अपने जीवन काल में जो भी की जैसे भी किया, उसके उपर भगवान का नजर रहता है, लोग कुछ भी कह लें, लेकिन भगवान ने आप के लिए जिसे बनाया है, वह आपको अवश्य ही मिलता है। और एक बात यह भी है कि लोग जैसे कर्म करते हैं, उन्हें के अनुसार ईश्वर उनके लिए भी जीवन साथी बनाते हैं, और वह जन्म जन्म की साथी होते, लेकिन आप सभी को बता दें, आपके अच्छे कर्म हैं। आपने कभी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचा है, जो भी किया है, महनत से किया है, और इससे भगवान बहुत ही ज्यादा आप से परेशान नहीं, और अब आपको वह जीवन साथी देने वाले हैं, जिसे आप सभी का जीवन बिलकुल ही सुर्ग जैसा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बस समय का इंतजार आपका खत्म हुआ, अब आप अपने जीवन में वह खुशियां पाएंगे, जिन के लिए आप पिछले कई समय से तरस रहे थे, भगवान ने आपकी माँ की पुकार को सुन लिया है, और आपके ही जैसा आपके जीवन साथी को बनाया ह आने वाले 48 घंटे के अंदर आपको मिलने वाला है, बस आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा, और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जै माता द आवश्य लिखिएगा, एक बार नहीं दोस्तों, तीन बार लिखिएगा, यकीन मानिया, आने वाले 24 घंटे के अंदर माता रानी बड़ी खुश खबरी देंगे, तो जरूर लिखिएगा, नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत-बहुत स्वागत है, दोस्तों, अगले 48 यह एक महिला आपके जिन्दगी में आने वाली है, यह दोस्तों आपकी जिन्दगी पूरी तरह से बदल कर रखती, कि यह महिला इसे कोई साधारन घटना ना समझिये, दोस्तों, यह घटना जीवन में केवल एक बार ही करती है, और वह शुभ घड़ी आपके जीवन में अ अब आ चुकी है, आखिर कहां मिलेगी, यह महिला और कौन है, यह महिलाओं में सब कुछ आपको हम इस वीडियो में पता नहीं जा रही है, और सबसे महत्वपून बात दोस्तों, यह है कि जब यह महिला आपके जीवन में आई थी, तो फिर आपकी जिन्दगी में वह घट यह सब बातें जो हम आपको बता रही हैं, इन्हें गलती से भी मजाक मत समझ लेना कि आपके जीवन में होने वाली है, सची घटनाएं हैं और इन्हें हम अपने मन से नहीं बता रहे हैं, यह आपकी ग्रहों की चाल बोल रही है, आपको हम बता दें कि शुक्र एक ऐसा ग्र इसी वजह से जो भी कुछ हम आपको बता रहे हैं, वह आपकी राश में लिखा हुआ है, आपके ग्रहों की चाल में यह बताया जा रहा है या दोस्तों, हम आपको हर एक घटना बिलकुल जूँ की तियों वास्तविक घटना के तौर पर बताएंगे, आपको बस ठंडे दि क्यास होता है, और इश्वर हमेशा आपके साथ हैं यह आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकी आपका दिल बहुत ही सच्चा है, आप हमेशा दूसरों की खुशी से खुश होते हैं, दूसरों के दुख से दुखी होते हैं, जो कि आपकी एक अनोखी आरक्षर संसार में इसका उल्टा होता है लोग दूसरों के सुख से दुखी होते हैं दूसरों के दुख में दुखी होते हैं आनंद लेते हैं मजे लेते हैं लेकिन आपके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है इसी वजह से आपका सच्चा मन आपकी सची भावनाएं इश्वर को आपकी ओर आकरशित करती हैं इसी वजह से अब इश्वर ने भी शायद यह निर्णे लिया है कि आपके जीवन में सुख केवल सुख की घड़ियां अब आकर ही रहेगी तो इस वीडियो को आप इश्वर का आशिरवाद माने और भगवान का प्रसाद समझ कर इसे स्वीकार करें वीडियो को पूरा देखे हमने बहुत महनत की है दोस्तों इस वीडियो को बनाने में बहुत सारी जियोतिशी ये आकलन जोड गनित गुणा भाग लगाया है तब जाकर हम आपको यह जानकारी देने जा रहे हैं तो बिना समय गवाएं आज के इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं लेकिन इससे पहले आप से एक निवेदन है हाथ जोड कर निवेदन करते हैं दोस्तों की कम से कम तीन बार कमेंट में जय मा राधा रानी कृपा करो अवश्य लिखना और इंतजार करना हम कहते हैं कि अगले 24 घंटे में आपको एक बहुत ही अच्छी बहुत ही सुन्दर खबर सुनने को मिल जाएगी माता राधा रानी का आशीरवाद आपको प्राप्त हो जाएगा साथ ही साथ दोस्तों यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब अवश्य कर देना और बगल में जो घंटी का निशान है उसे भी दबा देना दोस्तों ये बिलकुल ही फ्री है बस इतना करने से आप हमारे बहुत अधिक मनोबल बढ़ा देंगे फिर देखिए हम आपके लिए एक से बढ़कर एक नगीने लेकर आते हैं और आपकी जिन्दगी में कई रंग भर देंगे दोस्तों हम पूरा जोर लगा रहे हैं बस आपके समर्थन की हमें बहुत अधिक आवश्यक्ता है तो चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिलकुल भी ना भूले दोस्तों हम आपको बता दें कि आप एक ऐसे इनसान है जो बाहर की चुनौतियों से बिलकुल भी डरते हैं आपका बाहर की चुनौतियां बाहर के दुश्मन बाहर की परिशानियां बाल भी बांका नहीं कर सकती है आपका मनोबल बहुत उचा है आत्मबल आपका बहुत ही अधिक शक्तिशाली है लेकिन आपकी कमियां आपके अंदर ही छुपी हुई है आपको चोट आपके अपने ही पहुँचाते हैं और आपके स्वभाव की कुछ ऐसी खामिया है जिनकी वजह से आप पीडित होते हैं बिल्कुल उसी प्रकार जैसे कि आप कंकड पत्थर भरे हुए रास्ते पर जूता पहन कर चलेंगे तो कोई तकलीफ नहीं होगी लेकिन उन्हीं कम करो में से एक भी कंकड यदि आपके जूते के अंदर आ जाए तो आप साफ सुथरी रास्ते पर भी चलेंगे तो आपको बहुत कश्ट होगा उसी प्रकार आपके अंदर आपके दिल में आपके घर परिवार और दोस्तों में जो आपके साथ वह उसी एक कंकड के समान है जिन्होंने आपके सुंदर और सरल स्वाभाव और आपके सरल जीवन को बहुत ही व्यतीत कर रखा है आपको परिशान कर रखा है नर्क की भरती में आपको जलने के लिए मजबूर कर दिया है तो अब आपको कठोर फैसले लेने हैं और जीवन में लोगों को ना कहना सीखना होगा जब तक अपना नहीं कहेंगे भावनात्मक तौर पर कठोर नहीं होंगे आपको लोग अपना बन कर आते रहेंगे परिशान करते रहेंगे टीवी नाइन पहुंचाते रहेंगे और आप इतनी अच्छी और सरल इंसान हैं कि आप तो अपनों के द्वारा ठगे जाने के बाद भी उनकी शिकायत नहीं करती हैं सब कुछ चुप चाप सह लेते हैं और मुस्कुराते रहते हैं यही तो आपकी खूबसूरती है बस एक बात हम आपसे कहना चाहेंगे कि आपको अपनी मन को मजबूत करना है और अपने स्वभाव की छोटी छोटी कमियों को दूर करना है दोस्तों याद रखें कि जो इनसान सरल होता है सीधा और सच्चा होता है वह इनसान भगवान का बहुत अधिक प्रिय होता है लेकिन दोस्तों हम आपको बता दें कि आपकी छोटी खानी और भी है कि आपका जब मन खराब हो जाता है जीवन की परिशानियों से हुई जनों से जब आप खूब जाते हैं च्छा जाते हैं तो फिर आपका मन भगवान से भी हिलने लगता है स्वास्त है आपका हिलने लगता है और आपको लगता है कि शायद भगवान जान बूच कर आपको तकलीफ में डाले हुए है आपको गिराने पहुँचा रहे हैं तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आपको दो काम करने हैं पहला काम ये है आपको केवल सचे मन के साथ पूरी महनत और लगन से अपने काम को करना है बिना किसी की परवाह किये हुए ना किसी व्यक्ति की ना किसी रिष्टे की और ना ही स्वयम भगवान की भी परवाह किये बिना क्योंकि भगवान ने तो खुद ही कहा है गीता में कि हे अरजुन तू कर्म किये जा फल की इच्छा मत कर वह तो मैं तुझे दूँगा पर मंडे वादिकारस्ते मा फलेशु कदाचना फल की इच्छा तुझे करनी ही नहीं है तू तो बस इस जीवन के सफर का आनंद लिया जा दोस्तों याद रखो कि जब हम इसी बस में सफर करते हैं तो हमें तो पता भी नहीं होता कि ड्राइवर कौन है लेकिन हम तब भी बिना किसी चिंता के बस में बैठ जाते हैं ना ही हम ट्रेन में कभी सोचते हैं कि इसे कौन चला रहा है हवाई जहाज में भी हम नहीं सोचते कि इसे कौन चला रहा है हम बिलकुल बेफिक्र होकर यात्रा करते हैं और सही स्थान तक पहुँच भी जाते लेकिन जिन्दगी में हम क्यों इतनी चिंता करते हैं कि हम हर एक गम को खुद करना चाहते हैं हर एक निर्णय अपनी ताकत से लेकर जीवन को खुद से बदलने की कोशिश करते हैं लेकिन हम भूल जाते हैं कि इस जीवन को चलाने वाला तो स्वयम भगवान है वही हमारे निर्णय ले रहा है उसी ने हमें जीवन दिया है वही हमें मृत्यू के जीवन का हर कार्य ईश्वर की आग्या से ही चलता है तो फिर क्यों नहीं जीवन का आनंद लेते हैं जो हम हर काम को खुद अपनी ताकत से करने की कोशिश करते हैं कार्य तो करते हैं तो कोई बात नहीं अच्छी बात है करिये लेकिन कार्य के परिणाम से हम दुखी क्यों हो जाती है परिणाम तो इश्वर दे रही है क्योंकि हमारे जीवन की जो गाड़ी है उसके ड्राइवर स्वयम भगवान है अब तो बस यात्रा का आनंद लीजिए इतनी सारी बातें हमने आपसे जो कि हैप्पी बातें केवल हम इसलिए आपसे कह रहे हैं कि हम आपके मन को जानते हैं आपके हृदय को जानते हैं और आपका मन और हृदय बहुत ही कोमल है और ऐसे कोमल हृदय में भगवान रहते हैं बस जरूरत है तो आपके अंदर छोटी सी घ्यान के दिये को चलाने की विधी किये कितना सुन्दर प्रकाश आपके हृदय में फैलता है और आपका जीवन कितना शांती पूर्ण है बिलकुल एक ठहरे हुए तालाब के समान हो जाएगा इसमें कोई लहर नहीं है फिर उसी में दिखेगा आपको ईश्वर का सच्चा प्रकाश जीहां दोस्तों और आज हमें तकलीफ है लग रही है शायद भविश्य में भी हमें बहुत अधिक सुख देने वाली है आज की तकलीफ है कल का सुख होती है दोस्तों इसे याद रखना है आपको अब हम आपको बता दें कि इस समय आपको शांत रहने की बहुत आवश्यक्ता है आपके मन में थोड़ा सा चंचलता रहेगी अब इसको लेकर आएं और डर भी अनजान संभाई आपको सताता रहेगा आपको अपने मन को शांत रखने की आवश्यक्ता है आप ज्यादा से ज्यादा अपना समय कार्य करने में बताएं अब ही अपने आपको व्यस्त रखें अगर आप जरा भी फ्री होंगे तो आपके दिमाग में कई तरह की नकारात्मक विचार उत्पन होने लगेंगे आपके मन में एक उत्तल पुथल का भाव रहेगा एक द्वंद्व चलता रहेगा ऐसे में आपको किसी भी इनसान के साथ अधिक बात नहीं करनी है ज्यादा बात करने से बात बहस में बदल जाएगी जगड़ा भी हो सकता है और यदि बहस होती है और जगड़ा होता है तो आपका सम्मान कम होगा यानि आपका अपमान हो जाएगा खास तोर से नकारात्मक लोगों से आपको बच कर रहना है एक बात हम आपको बता दें दोस्तों है कि आप जितनी सकारात्मक है जितनी सरल स्वभाव के इंसान है उतने ही आपके आसपास के जो लोग है नकारात्मक और उतने ही कठिन स्वभाव के लोग है यानि कि चेहरे पर कुछ और है और मन में कुछ और है तो आपको ऐसे नकारात्मक लोगों को ढूंड़ना है और उसे किसी भी प्रकार की बहस-बाजी में नहीं पढ़ना है आपको चुप-चाप बस अपने काम से काम रखना है इस प्रकार आपके कार्यस्थल पर भी आपके किसी सहकर्मी के वजह से एक तनाव की स्थितियोत्पन हो सकती है किसी प्रकार की बहस-बाजी भी हो सकती है वह भी हम आपको यही सलाह देंगे कि आप अपने बौधिक बल का प्रयोग करें अपनी बुद्धी को अच्छी तरह से उपयोग में लाए और जगडे में ना पड़े भैस बाजी में ना पड़े क्योंकि अगले 48 घंटों में हो गाई है अक्सर आपकी नियंतरण से बाहर रहेंगे चीजें आपको कम समझ में आएंगे और आपके काबू से बाहर हो जाएंगे तो ऐसे में आपको संभल संभल कर चलने की आवश्यक्ता रहेगी दोस्तों आपके मन में भी उत्साह की थोड़ी सी कमी रहेगी एक और खास बात, दोस्तों की आप पैरों में चोट लग सकती है या कमर के किसी निचले हिस्से में दर्द हो सकता है किसी चोट के लगने की आशंका है थोड़ा सा संभल कर रहे दोस्तों दोस्तों, आपको जल्द बाजी में कोई कार्य नहीं करना है क्योंकि आपका मन चंचल रहेगा बेचैनी सी रहेगी और आपका जोश ठंडा रहेगा तो आप काम को जल्दी जल्दी निप्टाने की कोशिश करेंगे तो आपको जल्द बाजी में काम नहीं करने है और कोई भी फैसला आपको जल्द बाजी में नहीं लेना है ठंडे दिमाग से लेना है और कारे को भी अपनी गती से करना है जल्दबाजी नहीं करेंगे अन्यता आपको बड़ी हानी हो सकती है खर्चों के मामले में भी अधिकता रहेगी किसी न किसी कारण की वजह से ऐसा अधिक खर्च हो जाएगा और आपका मन खराब हो जाएगा लेकिन सब नकारात्मक खबरों के बीच में अच्छी खबर ये है दोस्तों की आपका मन है धर्म कर्म के कारियों में लग जाएगा आपके मन में ईश्वर के प्रती श्रद्धा भाव जागेगा आस्था जागेगी और आपका मन करेगा कि आप मंदिर जाने की पूजा आराधना करें। बहुत अच्छी भावना है। आपको यह अवश्य करना ही चाहिए। दोस्तों हम आपको पिछले वीडियो में कई वीडियो में भी यह बता चुके हैं कि आपकी राश्य के जातकों का उद्धार तभी होगा जब आप ईश्वर से जुड़ जाएंगे। हम जितने आप धार्मिक और सात्विक बन कर रहेंगे, आपको उतनी ही जल्दी सफलताएं प्राप्त होगी। क्योंकि हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि आपके मन में जो सकारात्मक भाव है, ईश्वर को बहुत प्रिय है और जब आप ईश्वर के नस्दीक जाएंगे, फिर आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होगा, आपके मन के अनुसार होगा, आपको अपने जीवन में जो आप ऐसे फैसले ले, ईश्वर की मर्जी के अनुसार होगी याद रखिए कि भगवान आपसे क्या कह रहे हैं, भगवान आपसे कह रहे हैं कि तू हर समय वही करता है जो तू चाहता है, फिर तू दुखी हो जाता है, तो क्यों ना तू वह कर दो, मैं चाहता हूं, फिर इश्वर का नाम लीजिए और नकारात्मक विचारों से दूर रहिए। शराब ये किसी भी प्रकार की नकारात्मक गलत गतिविधी से आपको कोसों दूर रहना है। दोस्तों में मजाक आपको भूल कर भी प्रयोग नहीं करना है और आपको हमें गुप्त बात बता देते हैं जो कि आपके लिए बिलकुल राम बार्ण की तरह कार्य करें कि दोस्तों आपकी राश्य के जातकों पर 100% फिट हो गई है। बात जो हम आपको बताने जा रहे हैं। अगर कोई इस बात को गलत साबित कर दे तो इसी वक्त वीडियो बनाना छोड़ दूँगा। इतनी बड़ी बात बोल रहा हूँ। दोस्तों तो हम आपको बता दें कि आपको नियम से हनुमान 40 का पार्ठ रोज करना है। चाहे आप सुबह करें, शाम करें, दोपहर करें। रात को जब आपको समय मिले, आपका दोस्त ईश्वर के लिए कोई समय नहीं होता है। सारे समय ईश्वर के ही समय होते हैं, तो आपका जब भाव जागी आप करिये, रोज एक बार 24 घंटे में एक बार अरजी लगाई है। हनुमान 40 का पार्ट शुरू करिये, आप देखेंगे कि आपका जीवन बिलकुल आपके अनुसार हो जाएगा, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, इतनी शक्ती है, हनुमान 40 के अंदर बहुत ही सरल है, उपाए लेकिन करना बहुत कठिन है क्योंकि नियमित्ता बना कर रखना बहुत कठिन है, लोग नियमित्त नहीं होते हैं, दोस्तों एक दो बार दूद लेने से कोई इनसान ताक्तवर थोड़े ही हो जाता है, दूर चाहे एक गिलास किया जाए, लेकिन रोज पिया जाए, नियम से पूरा शरीर में शक्ती उत्पन्न करता है, लेक क्या बुराई है दोस्तों, हम अपने दिन के 24 घंटे दुनिया भर के कारियों में व्यतीत कर देते हैं, तो क्यों नहीं, पांच मिनट किवल हनुमान जी के कारियों में लगा दे, प्राप्ति के लिए हनुमान जी खुद आपके जीवन का भार उठा लेंगे, परवत उठा हनुमान जी आपका जीवन क्या है, कुछ भी नहीं जरा सा है, अब आपको बताते हैं, सकारात्मक खबरें जो अगले 48 घंटों में आपके जीवन में घटित होंगे, अब इन सब नकारात्मक खबरों के बीच में बताते हैं, वह खबरें जो आपको पसंद कर देंगे, अग आपको भावनात्मक तौर पर और आर्थिक तौर पर भी मदद करेगा। ये दोस्तों आपको किसी कठिन परिस्थिती से बाहर निकाली में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, आपके व्यापार में बिजनसमैन नए संपर्क बनेंगे, जिससे आपको अपने बिजनस को बड़ा करने में मदद मिलेगी और यदि रुपए पैसे को लेकर कहीं कोई भी चल रहा था। वैसे आपके अटक गई थी, मिल नहीं पा रही थी तो अब समय आ गया है कि वह विवाद सुलच जाएगा। आपके पैसे आपको वापस मिल जाएंगे, पूरे मिलेंगे। बिलकुल भी नहीं रुके के साथ ही साथ दोस्तों, आपका आपकी प्रेमी या जीवन साथी से बहुत मधुर समबाद होगा। बहुत ही अच्छा आप समय बिताएंगे और आपका जीवन साथी आपको बहुत अधिक सपोर्ट करेगा। आपका मनुबल बढ़ेगा और आपको बहुत अच्छा महसूस करवाएगा। और इन सबसे बड़ी बात तो स्टाफ है कि आपका शत्रू आपका दुश्मन है। आपके सामने हार मान जाएगा। आपके सामने टिक नहीं पाई का सिर्फ एक ही है। आपको ईश्वर से जुड़ना पड़ेगा। यदि आपके मन में जो धार्मिकता के विचार उत्पन हो रही है। उसी के अनुसार आप धार्मिक हो जाती हैं। इससे जुड़ जाते हैं। मंदिर जाते हैं, पूजा पाठ करते हैं। तो आपका आध्यात्मिक बल इतना अधिक बढ़ जाएगा कि आपका सचिव जो आपके खिलाफ योजनाएं बना रहा है, वह विफल हो जाएगा। उसका आपके उपर से मन हट जाएगा, वह कहीं और। समस्याओं में उलच जाएगा दोस्तों। इसी के साथ साथ दोस्तों, सकारात्मक नजरीये के साथ यदि आप चलते हैं, तो आपके कार्यक्षेतर पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा। आपके विरोधी भी आपकी तारीफ किये बिना मांगे नहीं का ये है कि आपके कारे करने की शैली यानि कारे करने की तरीक के इतने शक्तिशाली इतने प्रभावशाली हैं कि आपके उच्च अधिकारी तो आपसे प्रभावित रहते ही हैं। आपके विरोधी भी आपकी तारीफ किये बिना रह नहीं सकते हैं। साथ ही साथ दोस्त होते हैं। अगले 48 घंटों में आपको एक बहुत ही शुब समाचार मिलेगा, जो आपका मूड ही बना देगा, आपका मन पर सन्न हो जाएगा, तो यह तो सारी बातें थी, जो आपके राशिफल से जुड़ी हुई थी, आपके जीवन से जुड़ी हुई थी, अब बात करते हैं उस महिल की, जो आपके जीवन में अगले 48 घंटों में आने वाली है, जी हाँ दोस्तों, वह महिला आपको बहुत अधिक मोटिवेट करेगी, आपकी प्रेरणा भरने का कार्य करेगी, आपको हिम्मत बढ़ाएगी, और आपको जीवन से लड़ने का संघर्ष करने का बलप्रदान क बता दें कि यह जो महिलाएं इस महिला के आपके जीवन में आते ही सकारात्मक घटनाएं घटना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि आपकी आध्यात्मिक उर्जा, आपकी आत्मिक उर्जा सकारात्मक हो जाएगी, जैसा कि हम अपनी पिछले कई वीडियो में बता चुकी है, क तो वह इनसान जो भी फैसले लेता है, उस सच होने लगते हैं, इनसान इश्वर का प्रिय हो जाता है और उस इनसान के जीवन में सारी घटनाएं अच्छी होने लगती हैं, यानि वह अपने जीवन को नियंतरित करने लगता है, लेकिन इस उर्जा के क्षेत्र को सकारात्म बनाए रख पाना बहुत कठिन होता है, क्योंकि आपने किसी की जरा सी बुराई भी कर दीजिए, आपके मन में जरा सा करो, या गिलानी, या कोई भी नकारात्मक भाव, आख्या पूजा चित्र नकारात्मक होने लगता है, तो आप जब इस महिला के संपर्क में आएंगे, तो आपका उर्जा क्षेत्र सकारात्मक होने लगेगा, ये दोस्तों ध्यान से सुनिए, किस महिला का नाम क्या है, मैं महिला आपको कहा मिलेगी, इस महिला का नाम का पहला अक्षर है, वह आ है और यह मेश राशी की महिलाएं आएगा, ये दोस्तों, ये महिला आपसे पहल इस महिला का सीधा प्रवेश ना हो आंशिक प्रवेश हो लेकिन कहीं न कहीं से यह महिला आपको मदद अवश्य करेगी किसी न किसी रूप में यह आपके जीवन में बदलाव अवश्य लेकर आएगी अब यहां पर सोचने वाली बात यह है कि कुछ लोग तुरंथ खड़े हो जाएंगे और विरोध में आ जाएंगे वो कहेंगे कि हमारे जीवन में तो कोई महिला नहीं आई हमारे जीवन में तो कोई बदलाव नहीं आया तो दोस्तों, हमने आपसे पहले ही कह दिया है कि आपकी राश्य के जातक यदी धार्मिक है इश्वर का नाम लेते हैं, नित्य इश्वर को पूझते हैं, मन में सकारात्मक भाव रखती है तब ही ग्रहों की चाल का प्रभाव आपके उपर रहता है सकारात्मक रहता है अन्यथा कोई भी शक्ति आपके जीवन को बदल नहीं सकती जब तक कि आप नकारात्मक रहेंगे आप हर चीज पर शक्त करते रहेंगे तो आपका जीवन में कभी नहीं बदलेगा शक करने वाले लोग तो प्रभुश्री राम पर और स्वयम हनुमान जी पर भी शक कर लेते हैं ये तो भगवान ही नहीं है तो कालपनिक कहानिया है तो अब ऐसे लोगों को भगवान ही सद्बुध्धी देंगे हम और आप कुछ नहीं कर सकते हैं जो आपकी राशे कह रही है जो आपकी ग्रहों की चाल कह रही है हम वहीं आपको बता रहे हैं हम कोई अपने मन से आपको कोई कहानी नहीं सुना रहे हैं तो आपको अपनी ग्रहों की चाल को यदी पूरी तरह से अपने जीवन में उतारना है, उसका लाब लेना है तो हम कई बार कह चुके हैं। फिर कह रही है कि धार्मिक रहिये, नकारात्मक होते ही आपके जीवन में अच्छे ग्रहों की दशा भी आपको बुरा प्रभाव देने लगेगी, यह जहां शुक्र आपको स्त्री सुक देने वाला है, अभी अगले 48 घंटों में वही शुक्र आपको स्त्री सुक से वंचित भी बना सकता है। यानि जहां आपका प्रेम संबंध चल रहा है, वह तूट भी सकता है। जगड़ा भी हो सकता है आपकी जीवन साथी के साथ जगड़ा लड़ाई हो सकता है। प्लीज हो सकता है तो उल्टा हो जाएगा। लेकिन ये होगा क्यूंकि आपने खुद ने अपने अंदर नकारात्मक तापर रखी है। यदि आप जो शराब करते हैं या कोई गलत गती विधी में जाते हैं, वेश्या वृत्ति में लिप्त रहते हैं तो फिर हम क्या कर सकते हैं। इसमें आप खुद ही नकारात्मक है, तो जब नकारात्मक उर्जा आपके पास है, तो वे नकारात्मक उर्जा को आकर्शित करेगी, तो शुक्र की नकारात्मक उर्जा को ही अपनी ओर आकर्शित करेगी। याद रखिए, एक ग्रह के दो रूप होते हैं एक सकारात्मक, एक नकारात्मक जहां शुक्र आपको स्त्री सुख देने वाला है, धन वैभव देने वाला है वही शुक्र को राक्षसों का गुरु भी कहा जाता है, तो ये राक्षस कराए है इसमें कई प्रकार की नकारात्मक ताई भी भरी हुई है तो आपकी सकारात्मक उर्जा किसे आकरशित कर रही है ये निर्भर करता है कि आपके जीवन में क्या घटित हो रहा है अब आप शायद समझ में आ गया होगा कि हम आप से क्या कह रहे हैं पहले आप पूरी बात को समझ लेंगे तो आप सारी बातें अच्छी तरह से स्पष्ट होने लगेंगे बस यूही आधी अधुरी बात सुनकर कुछ भी कह देना बहुत सा होता है दोस्तों, उम्मीद दोस्तों कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकरी समझ में आ गई होगी और आप इस जानकरी का प्रयोग करके अपने जीवन को बदल भी पाएंगे बाकी आप चिंता ना करिए दोस्तों, हम भी यहां से जोड़ना हर रोज मां राधारानी की हवन में हम आपकी राशे के जातकों की शुभ कामना की प्रार्थना करते हैं मां राधारानी से यह प्रार्थना करते हैं कि आपके जीवन में सुख समृध्य आए मां राधारानी के रोज आपके नाम की आरतियां होती है दोस्तों आप बस याद रखिए जो हम आपको कह रहे हैं और बातों को समझने का प्रयास करिए इसके साथ साथ आज के इस वीडियो को विराम देते हैं जो भी प्रशन आपके हो कमेंट में लिखें अगर सही कमेंट होगा, प्रशन जायज होगा तो हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे मिलते हैं अगले ज्यान वर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद कमेंट में जैमान राधारानी पूरे भक्ती भाव से लिखें माता की कृपा और आशीरवाद आपको प्राप्त होगा जै माता की